नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक और मॉक टेस्ट के ऊपर। तो आज का मॉक टेस्ट हम आपका जीके से शुरू करने वाले हैं। अगर हम बात करें फर्स्ट क्वेश्चन की, तो फर्स्ट क्वेश्चन आप यहाँ पे देख सकते हैं, लक्षद्वीप की राजधानी है। तो लक्षद्वीप की राजधानी क्या है? ऑप्शन आपके सामने। अगर हम राइट आंसर की बात करें फर्स्ट क्वेश्चन आपका जीके का, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल यहाँ पे आपका राइट हो जाएगा, कवरत्ती लक्षद्वीप की राजधानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, भारत भारतीय सोहन चिड़िया पाई जाती है, यानी कि कहाँ पाई जाती है? तो ऑप्शन आपके सामने सेवेंटी वन, सेवेंटी वन यहाँ पे आपका राइट आंसर की बात का ऑप्शन नंबर बी राजस्थान बिल्कुल राइट हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, रंजीत सागर बांध किस नदी पर बना हुआ है? तो ऑप्शन आपके सामने सेवेंटी टू राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर बी रावी इसका बिल्कुल यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, नीली क्रांति, नीली क्रांति इससे संबंधित है। तो 73 ऑप्शन आपके सामने राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल आपका राइट आंसर यहाँ पे आपका हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, भारत में सर्वाधिक कोयला उत्पादक प्रदेश है। तो दोस्तों ये क्वेश्चन आपका इस बार हिमाचल पुलिस कांस्टेबल में पूछा गया था, आप सभी को पता ही होगा अगर आपने एग्जाम दिया है। तो कहाँ था आपका सबसे ज़्यादा कोयला? तो वो था आपका option number A Jharkhand. Jharkhand में आपका सबसे ज़्यादा कोयला होता है। तो दोस्तों ये आपका इस बार हिमाचल पुलिस कांस्टेबल में पूछा गया क्वेश्चन था। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर 75, भारत में सबसे बड़ी तेल रिफाइनरी है, तो कहाँ पर है? तो ऑप्शन आपके सामने 75 राइट आंसर की बात करें जामनगर, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल आपका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, एल्यूमिनियम का सबसे बड़ा अयस्क है, तो कौन सा ऑप्शन आपके सामने राइट आंसर की बात करें तो बॉक्साइट, यानी कि ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें क्वेश्चन नंबर 77, तो ये क्वेश्चन भी आपका हिमाचल पुलिस कांस्टेबल में पूछा गया था 2017 के एग्जाम में। बिजली बल्ब का फिलामेंट बना होता है, तो किसका बना होता है? तो ऑप्शन आपके सामने 77 राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर सी टंगस्टन इसका बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, पटाखों में हरा रंग निकलता है इससे, तो ऑप्शन आपके सामने क्वेश्चन नंबर 78, 78, 78 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बैरियम इसका बिल्कुल यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, लंबी दूरी की फोटोग्राफी इससे शुक्र की जाती है, तो अगर आप इंग्लिश मीडियम से तैयारी कर रहे हैं तो आप इंग्लिश में भी क्वेश्चन जो है देख सकते हैं। 79 राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन आपके सामने राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी अवरक्त किरणें, बिल्कुल इसका 79 का सी ऑप्शन बिल्कुल यहाँ पे आपका राइट हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ से आपका साइंस का सेक्शन शुरू हो जाता है। आठ क्वेश्चन आपके हिमाचल पुलिस कांस्टेबल में पूछे जाते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपका, सांप का काटना सबसे पहले असर करता है, यानी कि कहाँ असर करता है जब आपको सांप काटता है। तो ऑप्शन आपके सामने 86 राइट आंसर की बात करें तो इसका आपका ऑप्शन नंबर सी रक्त संचरण बिल्कुल आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, बांस है एक, तो बांस क्या है? 87 राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर घास, बांस जो है एक घास है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार जो क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, रतौंधी होती है इसी की कमी से, यानी कि रतौंधी जो है वो आपकी किसकी कमी से होती है? तो ऑप्शन आपके सामने 88 राइट आंसर की बात करें तो option number A vitamin A, vitamin A से जो है आपको रतौंधी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्कर्वी एक बीमारी है, तो स्कर्वी एक बीमारी है किसकी है? आंखों की, बाल की, त्वचा की या लीवर की? 89 का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी त्वचा बिल्कुल आपका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, पीलिया असर करता है, ऑप्शन क्वेश्चन नंबर आपका 90, पीलिया असर करता है यानी कि कहाँ असर करता है? तो ऑप्शन आपके सामने है 90 की राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर बी लीवर बिल्कुल आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, अल्बर्ट आइंस्टाइन थे एक, तो क्या थे? आप सभी को पता ही होगा। 91 का राइट आंसर क्या होगा? वो होगा आपका ऑप्शन नंबर सी भौतिक विज्ञानी, बिल्कुल आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर 92 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, टेलीफोन का आविष्कार किसने किया? तो किसने किया था? तो टेलीफोन का आपका आविष्कार जो है यहाँ पे आपका 92 option number, option number A Graham Bell बिल्कुल इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन की 93 की, यह क्वेश्चन आज जो है फिर से आ चुका है। आप देख सकते हैं कि यह क्वेश्चन कितनी बार रिपीट होता है। पानी का गंतव्य सब गंतव्य है यानी कि सबसे अधिक कहाँ होता है? तो 93 राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर सी अधिकतम 4 डिग्री सेल्सियस में। क्वेश्चन जब बार बार आपका रिपीट होता है 93। और दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, यह क्वेश्चन आपका इस बार फॉरेस्ट गार्ड एग्जाम में पूछा गया है। कार बैटरी में उपयोग होने वाला अम्ल है, acid use in car battery is, तो क्वेश्चन आप इंग्लिश में भी देख सकते हैं। दोस्तों ये क्वेश्चन आपका इस बार फॉरेस्ट गार्ड में पूछा गया क्वेश्चन है। तो इसके अगर हम राइट आंसर की बात करें क्वेश्चन नंबर 94 राइट आंसर हो जाएगा आपका सल्फ्यूरिक अम्ल, यानी कि option number C sulphuric acid इसका बिल्कुल आपका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सोडियम कार्बोनेट का साधारण भाषा में कहा जाता है, तो क्या कहा जाता है? तो रासायनिक नाम आपका सोडियम कार्बोनेट हो गया, और किसे कहा जाता है? ये कहा जाता है, ऑप्शन आपके सामने राइट आंसर की बात करें तो वॉशिंग सोडा, यानी कि option number B, option number B बिल्कुल आपका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, ओजोन परत पाई जाती है, तो कहाँ पाई जाती है? तो ऑप्शन आपके सामने ओजोन परत की बात करें तो ये आपकी ऑप्शन नंबर डी समता मंडल, समता मंडल बिल्कुल आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ हम आपके साथ जो है भारत जीके के कुछ क्वेश्चन जो है डिस्कस करेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे के सारे। तो फर्स्ट क्वेश्चन, भारत में पहला ओलंपिक स्वर्ण पदक हॉकी में जहाँ जीता, तो कहाँ जीता था? तो ऑप्शन आपके सामने अगर हम बात करें राइट आंसर की तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका डी, 97 का ऑप्शन नंबर डी नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, यह भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रथम एशियाई खेल यहाँ हुए थे, तो प्रथम एशियाई खेल आपके कहाँ हुए थे? तो ऑप्शन आपके सामने है 98 भारत, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, प्रथम राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार पाने वाले, ये अभी आपको पता है कि राजीव गांधी खेल इसका नाम अभी जो है चेंज कर दिया गया है, तो वो अभी आप सभी को पता ही होगा। आप कमेंट करिएगा कि क्या नाम रखा गया है अभी इसका नाम बदल कर राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का। तो 99 का राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका बी विश्वनाथ आनंद, विश्वनाथ आनंद बिल्कुल राइट हो जाएगा, जिन्हें कि जो है प्रथम भारतीय राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार मिला था। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, इनमें से यूएन की अधिकृत भाषा नहीं है, तो कौन सी नहीं है? तो ऑप्शन आपके सामने है क्वेश्चन नंबर 100, तो इसका हो जाएगा जापानी, option number D, option number D बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ से आपके हिमाचल जीके के क्वेश्चन शुरू हो जाते हैं, तो ये भी हम आपके साथ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, तो आपको क्वेश्चन देख के पता लग जाएगा। हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा ग्लेशियर कौन सा है? तो ऑप्शन आपके सामने 101 फर्स्ट क्वेश्चन आपका हिमाचल जीके, तो इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, 101 का option number A. Next question की बात करें, हिमाचल प्रदेश की कौन सी घाटी जसवान दून घाटी के नाम से प्रसिद्ध है? 102 राइट आंसर की बात करें सवांग घाटी, option number C, option number C बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर आपका 103, फावरंग पर्वत चोटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो कहाँ पर है आपकी फावरंग पर्वत चोटी? तो 103 का राइट आंसर की बात करें तो आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका ए किन्नौर बिल्कुल राइट हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के पहले मुख्य आयुक्त थे, first chief commissioner of HP was, तो कौन थे? 104 राइट आंसर की बात करें तो NC Mehta, option number A बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, हिमाचल प्रदेश की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो सबसे लंबी नदी आपकी कौन सी है? तो ऑप्शन आपके सामने राइट आंसर की बात करें तो Sutlej, option number C Sutlej जो है हिमाचल प्रदेश की सबसे लंबी नदी है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, हिमाचल प्रदेश का सूखा क्षेत्र कौन सा है? तो सबसे सूखा क्षेत्र आपका कौन सा है? तो स्पीति, स्पीति आपका लाहौल स्पीति में पड़ता है और इसको जो है आप देख सकते हैं कि ये सबसे सूखा क्षेत्र है। और कई बार ऐसा क्वेश्चन आता है कि सबसे शुष्क स्थान कौन सा है? शुष्क स्थान भी आपका स्पीति ही है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, सारेल यहाँ पे आप देख सकते हैं सारेल सर झील हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? क्वेश्चन नंबर 107 राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर डी कुल्लू बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, भूरी सिंह संग्रहालय हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यह क्वेश्चन आपका बहुत टाइम जो है हिमाचल का कोई भी एग्जाम हो तो उसमें ये बार बार रिपीट होता है कि भूरी सिंह संग्रहालय आपका कहाँ पर है। तो ये आपका 108 का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी चंबा, बिल्कुल इसका राइट आंसर यहाँ पे आपका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, स्कूल शिक्षा हिमाचल बोर्ड किस वर्ष में स्थापित हुआ था? यानी कि जो आपका धर्मशाला बोर्ड है जहाँ पे आपके दसवीं प्लस टू के पेपर होते हैं, वो जो है किस वर्ष जो है स्थापित किया गया था? तो 109 का राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर ए 1969, 1969 बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, किस वर्ष भारत सी राज्य बिलासपुर हिमाचल प्रदेश में सम्मिलित हुआ था? किस वर्ष में भारत सी राज्य बिलासपुर हिमाचल प्रदेश में सम्मिलित हुआ था? 110 राइट आंसर की बात करें तो 1954 एडी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। 110 का option number C. Next question की बात करें, महात्मा गांधी शिमला प्रथम बार कब गए? तो कब आए थे महात्मा गांधी शिमला में? तो 111 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 1921 एडी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, मंडी शहर की स्थापना की थी, किसके द्वारा की गई थी मंडी शहर की स्थापना? तो वो की थी आपकी 112 ऑप्शन नंबर बी अजवर सेन, बिल्कुल यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपका फिर से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ताबो मठ हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? यह भी क्वेश्चन आपका बहुत टाइम जो है हिमाचल का कोई भी आपका एग्जाम हो उसमें पूछा जाता है कि ताबो मठ आपका किस जिले, किस हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है। तो 113 का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर लाहौल स्पीति, लाहौल स्पीति बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, जातक किला हिमाचल प्रदेश के किस स्थान के निकट स्थित है? 114 राइट आंसर की बात करें तो नाहन सिरमौर, नाहन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ से आपके रीजनिंग के क्वेश्चन शुरू हो जाते हैं, तो आप स्क्रीनशॉट लेके चलिएगा। आपको पता है कि मैं आपको सारे के सारे जहाँ पे राइट आंसर बताता हूँ, तो इतना टाइम नहीं है कि मैं आपको सोल्व करके भी बताऊँ, क्योंकि वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाएगी। वीडियो तकरीबन आपकी एक घंटे के आसपास पहुंच जाएंगे अगर मैं इसको सोल्व भी करने लग पड़ा तो। तो 124 का राइट आंसर की बात करें तो ये क्वेश्चन आपका गलत है, आप इस क्वेश्चन को छोड़ दीजिएगा। ये क्वेश्चन में आंसर जो आपके गलत दिए हुए हैं तो आप इसको छोड़ दीजिएगा। 125 की बात करें तो 125 का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, आप स्क्रीनशॉट लेके चलिएगा। अमित का आप 126 देख सकते हैं क्वेश्चन, तो इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा 126 का। यहाँ पे आपका option number B, option number B बिल्कुल राइट हो जाएगा। आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा इसका। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें यानी कि 127, एक सौ सत्ताईस की बात करें तो क्वेश्चन आपके सामने राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर शुक्रवार बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें क्वेश्चन नंबर 128, तो स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा आप। तो राइट आंसर की बात करें 128 का तो वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। एक सौ उनतीस की बात करें तो क्वेश्चन आपके सामने राइट आंसर की बात करें तो इसका हो जाएगा आपका एक सौ उनतीस का ऑप्शन नंबर सी, तीन बिल्कुल आपका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, इंग्लिश मीडियम में भी आप क्वेश्चन देख सकते हैं। अगर आप जो है इंग्लिश मीडियम से भी तैयारी कर रहे हैं तो आप जो है इंग्लिश में भी क्वेश्चन देख सकते हैं। तो 130 की राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर बी बहन इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। 130 की बात करें तो ये आपका जो है यहाँ से आपकी रीजनिंग ख़त्म होती है, तो ये आपके रीजनिंग के क्वेश्चन आज के हो गए। तो दोस्तों यहाँ से हम आपके साथ इंग्लिश के ईडियम फ्रेजेस करेंगे। तो 151 फर्स्ट क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन आपका एसएससी के एग्जाम में बहुत टाइम पूछा जाता है, टू ब्रेक द आइस. तो इसका क्या होता है 151 राइट आंसर की बात करें टू स्टार्ट ए कन्वर्शन, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका होता है कि चुप्पी तोड़ना। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें 152 ए मैन ऑफ वेट, तो 152 राइट आंसर हो जाएगा ए मैन ऑफ इंपॉर्टेंस, यानी कि option number C, 152 option number C. तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें 153, यहाँ पे आप देख सकते हैं a storm in a tea cup, तो इसका क्या होगा, तो 153 राइट आंसर की बात करें तो option number C, option number C बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें to save one's face, to save one's face, तो इसका आपका क्या होगा, ये क्वेश्चन शायद मैं आपको पहले भी करवा चुका हूँ मॉक टेस्ट में। 154 द 154 का ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका D, to evade disgrace. Next question की बात करें टू लुक शार्प, 155 के राइट आंसर की बात करें to be quick, option number D, option number D बिल्कुल आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ से आपके हिंदी का सेक्शन शुरू हो जाता है। हिंदी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हिमाचल पुलिस कांस्टेबल में 16 नंबर की पूछी जाती है, यही आपको मेरिट में लेके आती है, क्योंकि हिंदी एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें आपको 16 में से 16 नंबर भी बहुत ही आराम से ले सकते हैं, क्योंकि क्वेश्चन आपके इसमें बार बार रिपीट ही होते हैं हर साल। 156 यहाँ पे आपने बताना है, 156 से लेकर 160 तक शुद्ध रूप। इस बार आपके दो क्वेश्चन पूछे गए थे शुद्ध रूप के में, तो 156 की बात करें और दो जो आपके दो क्वेश्चन पूछे गए थे वो मैं आपको मॉक टेस्ट में करवा भी चुका हूँ, क्योंकि क्वेश्चन बार बार रिपीट ही होते हैं। 156 से वन, 156 से 160 की बात करें तो आत्मनिर्भर आपने बताना है कि शुद्ध रूप में किस प्रकार से लिखा जाता है, तो 156 का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, आत्मनिर्भर आपका शुद्ध रूप में इस प्रकार से लिखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें प्रत्यक्ष, प्रत्यक्ष शुद्ध रूप में किस प्रकार से लिखा जाता है, तो ऑप्शन नंबर डी प्रत्यक्ष इस प्रकार से लिखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें अनुकूल, अनुकूल आप देख सकते हैं कि इसमें सिर्फ मात्रा क्या फ़र्क है, छोटी यू की बड़ी यू की लगी हुई है, तो 158 option number B, option number B बिल्कुल राइट हो जाएगा। 159 की बात करें ऑप्शन नंबर ए, और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें 160 की, तो ऑप्शन नंबर आपका बी।
ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों ये आपके शुद्ध रूप थे, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे आपका संधि विच्छेद बताना है। ये क्वेश्चन मैं आपको पहले भी करवा चुका हूँ। 161 की बात करूँ, ये क्वेश्चन मैं आपको पिछले मॉक टेस्ट में, शायद उसके पिछले मॉक टेस्ट में आपको ये क्वेश्चन करवा चुका हूँ। आप आप देख सकते हैं कि क्वेश्चन आपके बार बार रिपीट हो रहे हैं। 161 ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा। यहाँ पे आपको बताना है 162 तत्सम शब्द है, यानी कि इसमें से तत्सम शब्द कौन से हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा, त्वरित इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा 162 का। 163 की बात करें, देशज शब्द है तो कौन सा इसमें से देशज शब्द, तो 163 की राइट आंसर की बात करें तो पड़ोसी बिल्कुल राइट हो जाएगा। देशीय शब्द आपका पड़ोसी होता है। बाकी आप सब देख ही सकते हैं कि ये आपके क्वेश्चन जो देशज नहीं, आपके ऑप्शन देशज नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, कवि का स्त्रीलिंग, ये क्वेश्चन आपका हिमाचल पुलिस कांस्टेबल में पूछा गया है 2017 या 2015 के एग्जाम में। एक सौ चौंसठ की बात करें तो ऑप्शन नंबर सी कवित्री आपका इस प्रकार से हो जाएगा स्त्रीलिंग में। दोस्तों कवित्री की कई बार शुद्ध रूप में भी जो है ये क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आप देख सकते हैं कि कवित्री शुद्ध रूप में कैसे लिखा जाता है। 165 की बात करें तो कल का बहुवचन है, तो कल का बहुवचन क्या होता है, तो ऑप्शन नंबर बी कल का आपका कल ही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, निसार में समास है, निसार में आपका कौन सा समास होता है, तो 166 का ऑप्शन नंबर आपके सामने डी अव्ययभाव बिल्कुल राइट हो जाएगा। उसके बाद बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, गर्म का विशेषण है, तो गर्म का विशेषण क्या होता है, यह क्वेश्चन मैं आपको पहले करवा चुका हूँ मॉक टेस्ट में। 167 का गर्मी हो जाएगा बिल्कुल राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, अपमान में उपसर्ग है, तो अपमान में आपका कौन सा उपसर्ग होता है, उपसर्ग आपको पता है कि जो फ्रंट में आता है, तो अपमान में आपका 168 का option number A up, up यानी कि ऑप्शन नंबर ए अपमान बिल्कुल राइट, अप बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। यह क्वेश्चन भी मैं आपको करवा चुका हूँ, अग्नि का पर्यायवाची, ये सेम टू सेम ये क्वेश्चन मैं आपको एक आधे मॉक टेस्ट में पीछे करवा चुका हूँ। 169 का अग्नि का पर्यायवाची होता है दहन, बाकी आप देख सकते हैं कि ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, हिंदी का आखिरी क्वेश्चन, घर पर घर सिर पर उठाना, घर सिर पर उठाना क्या होता है, तो ऑप्शन आपके सामने इजी है। 170 का अत्यंत शोर करना बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों ये आपके लिए आज का मॉक टेस्ट था। अगर मॉक टेस्ट अच्छा लगा तो चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर दें। जल्द मिलेंगे आपको एक नए मॉक टेस्ट के साथ। धन्यवाद फ्रेंड्स।